नमस्ते दोस्तों, मुझे यहां पर आप सब लोगों को भी जानकारी होगी और मुझे भी इसकी ख़बर मिली है कि किस तरह राजस्थान के नागाउर जिले में दलित उत्विडन के बहुत ही भ्यानक किस्मिकी घटना सामने आई है और इस घटना को लेकर सारा राष्ट्र द्वेलित है, सारा राष्ट्र परिशान है कि यह इस तरह की घटना है इस दौर में भी जब आप एक इस्वी सदी में है, दुनिया विकास के एक और चरण में जा रही है सब्भेता एक नए दौर में है इस सम इस तरह की घटनाों का होना क्या बताता है देखिया कोई कहसा की मानवाधिकार हिए रहनन की घटना है और ऐसा तो किसी के विशाष हो सकता है लेकिन हम आप सब जानते हैं किस तरह की घटना है भारतिय समाज में किन के साथ होती है आम तोर पर वो तलितों के साथ, आदिवासियों के साथ, अतिपिछडों के साथ या फिर बहुत गरीब लोगों के साथ इस तरह की घटना है होती है तो यह आप इतना तो समझ रहे हैं कि इस घटना का एक जातियत पहलू निश्चत रूप से है सवाल उठता है मुझे देखे इस घटना की बहुत चर्चा करने का मतलब नहीं है क्योंकि आप जानते हैं कि ऐसी एक घटना सामने आई है इसके पीछे ऐसी कई सो घटनाएं आज भी हुई होंगी जो जिसके रुडियो नहीं बने होंगे जिसके रिकॉर्डिंग नहीं हुई होगी इसके बारे में इतनी चर्चा नहीं हो रही होगी तो निसंदे चुकि अब इतनी घटनाएं हो रही है रेकॉर्डेट घटनाओं कि सेंख्या ही हजारों में है से एक्ष्ट एक्ट को इतना कमजोर करने कोशिश के वाजूद इसमें इतने सारे घटनाएं दर्श हो रही है तो यह जो पूरा मामला है मुझे लगता है कि इस पर खुद राष्टर को मतले एक राष्ट्रिय जिन्ता का विशे होना चाहिए किसी एक समुदाय की जिन्ता का विशे अगर है तो यह अच्छी बात नहीं है तो कैसे रुखे कि यह घटनाएं दरसल यह घटनाएं हो रही है सबको मालूम है आजादी के बाद 70 साल में यह घटनाएं बढ़ी है और यह लगातार देखिए कि इसमें महिला उत्परण की और से और भ्यानक घटनाएं हो रही है तो भारतिय राष्ट क्या एक समाज की बड़े हिस्से को छोड़ कर और उसको उत्पिडित करता हुआ ही राष्ट बनेगा क्या यह दलित्वों का राष्ट है भी या नहीं है उनका इस राष्ट में कितना हाख है क्या उनको एक मानुविये जीवन गरिमा के साथ जीने का अधिकार है या नहीं है तो यह सारे सवाल है मेरे ख्यास से बात होनी चाहिए और मैं कुछ सल्यूशन प्रवाइड कर रहा हूं कुछ सजेशन दे रहा हूं आप विचार करें कि क्या इससे कोई रास्ता खुलता है को एक रास्ता निकलता है तो मुझे लगता है इसी घटनाओं को लेकर पहली बात सेस्टी एक्ट को कमजोर बनाने की सारी भासे बंद कर दी जाएं सेस्टी एक्ट की संदेशन बहुत जरुत है और इस ऐसे एक एक्जंप्लरी पनिस्मेंट होना चाहिए एक ऐसे पनिस्मेंट होने चाहिए जिससे की लोग सबक सीखें इसके बगर यह मामला सौल नहीं हो रहा है तुमाम यह उम्मीद करें कि जो उंची जातियों को लोग ह जातियों में ज़पि आचारी लोग हैं उन में मानवता जग जाएगीए अगर हम ऐसा सोच रहे हैं तो यह संभव नहीं है उनकी क्या समझत्र है यह अब वो जाने लेकिन भरतिय समाज मानुः समाज नहीं बन पा रहा है solution number 1 कि STST Act को मजबूत बनाया जाए उसके तहट जो एक दो अगर ये कहके कि फरजी मुकदमे हैं इसके आधार पर पूरे Act को कमजोर बनाने की जो कोशिश हुई है बहुत गलत है जिस जजज ने इसको कमजोर बनाया उस जजज को जिस तरह से पुरश्कित किया गया बीजेपी सरकार में वो अपने आप में शर्णाक है एंजीटी का चेर्मेन बना गया जिस्टिस को एल को जो की गलत फैसला उन्होंने दिया तो ये अपने आप में देखिए इस से लोगों का मन बढ़ता है कि आपने सेस्टेक के खिलाब फैसला दिया और आपको पुरश्कित कर रहे है सरकार पीजेपी सरकार तो इस से लोगों का दरसल मन बढ़ता है और इस तरह की घट्टाएं होती है तो पहली बात सेस्टेक पर कोई भी हमला बरदास्त न किया जाए और इसको सक्ती से अमल किया जाए दूसरी बात इस तरह की घट्टाएं जहां भी होती है वहाँ पर जो अपराधी है बलकि उस पूरे इलाके में उसको जैसे अब ये चलन वो भी रहा है पहले भी होता रहा है कि दंगों की स्थिती में या कई तरह के और केसे में इलाके को दंडित किया जाता है तो इसी घट्टनाएं जहां भी हो रही है या तो वहाँ पर किसी न किसी तरीके से या तो वहाँ पर बिजली के दरें बढ़ा दी जाए एक छोटे से गुंतलब आप एक 305 किलोमेटर के दायरे में वह पुरा इलाका ददोशी है जो इस तरह की घटनाओं को नहीं रोक रहा है या व्यक्ति का मामला होता तो मतलब उसको सुधारा जा सकता है पुरे समाज का मामला है तो यह दंड जो है वो सबको दिया जाए और इस तरह से जो पैसा निखले उस पैसे को लोगों को परडित पक्ष है इसको दिया जाए इसे बगाब यह मामला तो विजॉल देखे हो नहीं रहा है तीसरी बात इस तरह का कोई भी मामलाव के होता है तो एक सर्वदलिय और सर्व समाज में अलग-अलग समाज के हिस्से के लोगों को लेकर कोई कमीटी बने और इसकी रिपोर्ट चाह मेंने कंदर निश्चित रुप से दी जाए और यह उपाय किये जाए कि इस तरह की घटनाय न हो चौथी बात मुझे लगता है कि जो कास्ट ऑप्रेशन का प्रश्ण है जो प्रिडन का प्रश्ण है इसको लेकर बहुत जरूरी है कि इसकुली सिक्षा में इसको शामिल किया जाए कि इस तरह की घटनाय करने वाले लोग है वो इनसान नहीं है इनसान से बद्दर कोई रही है तो इसको भी इसको किया जाना चाहिए तिसरा कि अगर कोई सरकार लगातार उनके घटनाय हो रही तो इसका मतलग है कि सरकार का लोगों ने मैसेज यही समझा है कि इसमें घटनाय हो सकती है तो लगातार अगर हो रही है तो एक तो ऐसी सरकारों में जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, DM यSP, उनको सीधे तोर पर जिम्मेदार बनाया जाए, आप जिम्मेदार हैं, ऐसी घटना हैं जहां भी होंगे, वहाँ वो DM यSP वहाँ पर नहीं रह सकता है, उसको दंडित करके वहाँ से हटाया जाए, उसको डिमोट किया जाए, तमाम तरह के उसके पर का अधान किया जाए, जो भी उत्पीड़ित पक्षोस को, इस तरह के मुझे लगता है, एक्जम्पलर ही है, कुदा आहरंग पेश करने वाले कदमों को लाए बगर, आप समझे कि 2020 में हम लोग हैं, मतलब एकिस्वी सदी का भी तो दशक बीत रहा है, और इस समय इस तरह की घ घटनाओं का होना, आपने बहुत ही चिंता की बात हो, देश की छवी, अगर प्लानमती सोच रहे हैं कि इतिवार बना कर कुछ चीज़ों को छिपा कर देश की छवी चमका लेंगे, तो देश की छवी क्या उनको लगता है कि इस तरह घटनाओं की खबर दुनिया में नहीं अगर बना को है, को पता नहीं कि हो कहा रहा है, तो यह बहुत जो यह घटना है, इसमें समाज के इसतर पर कुछ कारवाई होना, जिस जाती का अपराधी है, जिस जाती का भीत है, उस जाती को उस सब्सक्र देशा लिए सांगे, परिवार के देखना चाहिए, उन लोग다 के लड़े जाएं उनके केसे लड़ने के लिए कोई सामने न आए परिवार का सदस्य क्योंकि फिर वो ट्रेनिंग आ जाती है कि अच्छा इसी घटना होगी तो परिवार साथ खड़ा रहेगा जाती साथ खड़ी रहेगी तो जातियां अगर वह मानविये जातियां है सब्सक्राइब कोई इन सब्सक्राइब करना चाहिए आप इस तरह पूछ वह सकते हैं मट गातार है है और इस तरह की घटना यहां लगातार होती है तो मतलब शर्ण की बात तो है ही है दोस्तों में दगता है कि इसका कोई रास्ता निकलना चाहिए और देश अगर इंसानी जो बुन्यादी मतलब एक human rights से उसको लेकर भी अगर अब संघर्स हो रहा हो तो यह बहुत ही गंभीर ब करने को शाहिए घटना करने के बाद हमारा कुछ नहीं भीगडेगा यहायगा वकुछ को तोड़ना पड़ेंसित को तोड़नों करने के यहा होगा नहीं यहायगा सब्सक्राइब करने की जरूत है तो यह मतलब बहुत निश्चत पाइदान पर खड़ा देश है इसमें चीजें अपने आप कुछ नहीं होती है तो यह देखिए इस पर और चीजें कैसे होती हैं सरकार पर निश्चत रूप बहुत बहुत निश्चत पाइदान पर खड़ा देखिए जरूरी सूचना दश्चत के सभी दर्षकों से अपील है कि आप हमारे नए यूट्यूब चैनल दर रिपोर्ट इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि दर शूद्र को बंद करने के लिए मनुवादी साज दर रिपोर्ट इंडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है